Finally Redmi Note 12 Pro 5G India पर लॉन्च हो चुका है। Six G B one twenty eight वाला वेरिएंट आप ऑफर के साथ परचेस कर सकते हो ट्वेंटी टू थाउजेंड रुपीज पे करके। और प्राइस के हिसाब से बहुत ही अच्छा सा स्पेसिफिकेशन ऑफर कर रहा है, जैसे कि इस फोन में रहने वाला है प्रो एमोलेड डिस्प्ले, इनबॉक्स आता है 67 वाट की एडेप्टर जो फोन को बहुत ही जल्दी चार्ज कर देगा। और इसमें रहने वाला है गेमिंग चिपसेट, बीजीएमआई जैसा गेम आप 60 एफपीएस में बहुत ही आराम से खेल सकते हो। लेकिन यार इस फोन का जो प्राइस रहने वाला है लगभग सेम प्राइस में आता है OnePlus की तरफ से OnePlus Nord CE 2। इसलिए बहुत सारे दोस्त कंफ्यूज हो चुका है ये दोनों फोन लेकर, क्या अभी मुझे OnePlus का फोन लेना चाहिए या मुझे Redmi का फोन लेना चाहिए, कौन सा फोन का डिस्प्ले अच्छा है, कौन सा फोन का प्रोसेसर अच्छा है और कौन सा फोन में कैमरा अच्छा मिलेगा, ये सब कुछ जानने के लिए वीडियो आप एंड तक जरूर देखते रहिए। तो चलिए दोस्तों कंपेरिजन शुरुआत करता हूँ दोनों फोन की डिस्प्ले से। अब भी शुरुआत कर दीजिए इस वीडियो को लाइक करके। यहाँ पर प्राइस के हिसाब से सबसे अच्छा डिस्प्ले ऑफर कर रहा है Redmi, क्योंकि ये जो फोन आता है 6.67 inch full HD plus pro AMOLED display के साथ, जिसका क्वालिटी एमोलेड से स्लाइटली बेटर रहने वाला है। 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, डॉल्बी विजन को सपोर्ट करता है, HDR10+ का सर्टिफिकेशन भी देखने को मिल जाएगा। अगर आप मूवी या वीडियो ज्यादा देखते हो तो आपके लिए जो फोन है परफेक्ट डिस्प्ले ऑफर कर रहा है। और OnePlus की फोन आता है 6.43 inch full HD plus AMOLED display के साथ, इसमें भी HDR10+ का सर्टिफिकेशन देखने को मिल जाएगा, लेकिन इसमें डॉल्बी विजन का सपोर्ट नहीं रहने वाला है। और ये जो फोन है 90 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आता है। देखो यार डिस्प्ले में तो साफ साफ विनर रहने वाला है Redmi, यहाँ पर परफॉर्मेंस में भी साफ साफ विनर रहने वाला है Redmi, क्योंकि ये जो फोन आता है MediaTek Dimensity की तरफ से 1080 चिपसेट के साथ, जो कि ऑक्टा कोर चिपसेट है, 6 नैनोमीटर पर बना हुआ है और इसका जो क्लॉक स्पीड रन करता है 2.6 गीगाहर्ट्ज में। इसमें आप फ्री फायर या बीजीएमआई जैसा गेम को 60 एफपीएस में आराम से खेल सकते हो। लैग, हैंग या ओवर हीटिंग का इशू वगैरह आपको नहीं देखने को मिलेगा। अगर आप फोन को हेवी यूज करते हो, जो फोन है हैंग नहीं करने वाला है। ऐसे भी OnePlus का फोन आता है MediaTek Dimensity की तरफ से 900 चिपसेट के साथ, जो कि ऑक्टा कोर चिपसेट है, 6 नैनोमीटर पर बना हुआ है। इसका जो क्लॉक स्पीड रन करता है 2.4 गीगाहर्ट्ज में। इसमें भी आप फ्री फायर या बीजीएमआई जैसा गेम को आराम से खेल सकते हो, लेकिन यार गेम में बेटर स्मूथनेस और डे टू लाइफ यूज में बेटर परफॉर्मेंस मिलेगा आपको Redmi के अंदर। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों कौन सा फोन कैमरा के लिए सबसे अच्छा रहने वाला है। हाँ मुझे पता है ये चीज लेकर आप बहुत ज्यादा कंफ्यूज भी हो, तो यहाँ पर कैमरा के लिए साफ साफ जो विनर रहने वाला है Redmi, क्योंकि ये जो फोन आता है पीछे की तरफ ट्रिपल कैमरा सेटअप के साथ। इसका जो प्राइमरी सेंसर रहने वाला है 50 मेगापिक्सल, उसी के साथ 8 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल रहने वाला है और इसके कैमरा में OIS रहने वाला है। और OnePlus का फोन आता है पीछे की तरफ ट्रिपल कैमरा सेटअप के साथ, प्राइमरी जो सेंसर है 64 मेगापिक्सल, उसी के साथ 8 मेगापिक्सल अल्ट्रावाइड और 2 मेगापिक्सल रहने वाला है। दोनों फोन का जो सेल्फी कैमरा रहने वाला है 16 मेगापिक्सल। ऐसे भी आप दोनों फोन की बैक कैमरा से 4K में वीडियो को रिकॉर्ड भी कर सकते हो। अगर आपको चाहिए फोटो में अच्छा कलर कॉन्ट्रास्ट, वीडियो रिकॉर्डिंग में अच्छा स्टेबिलाईजेशन, तो आपके लिए परफेक्ट कैमरा ऑफर करने वाला है Redmi। तो अब बात करते हैं दोस्तों ये दोनों फोन के डिजाइन के बारे में। तो यहाँ पर डिजाइन की तरफ देखा जाए, मुझे तो Redmi का डिजाइन बहुत ही खूबसूरत लगा है।
ऐसे भी इसका जो फ्रेम है वो फ्लैट एजेस के साथ आता है और बहुत ही पतला भी रहने वाला है। इसके पीछे की तरफ है glass back, triple camera setup, LED flash, Redmi का ब्रांडिंग है, साइड माउंट फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ आता है जो बहुत ही फास्ट रहने वाला है। सेंटर पंच होल है, डिस्प्ले का बेजल और नीचे जो चेन इसमें आपको बहुत ही छोटा देखने को मिल जाएगा। और ये जो फोन है फ्लैट डिस्प्ले के साथ आता है। OnePlus का डिजाइन भी इतना बुरा नहीं है, फोन देखने में काफी खूबसूरत रहने वाला है, पतला है, हल्का है, हाथों में बहुत ही कंफर्टेबल फील देता है। फोन के पीछे की तरफ है triple camera setup, LED flash, OnePlus की ब्रांडिंग है, ग्लॉसी लुक के साथ आता है और इसमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाएगा। लेफ्ट साइड कॉर्नर पर है पंच होल, डिस्प्ले का बेजल और नीचे जो चेन इसमें आपको छोटा देखने को मिल जाएगा। तो डिजाइन सबका अलग अलग चॉइस है, तो आपके हिसाब से कौन सा फोन अच्छा डिजाइन ऑफर कर रहा है आप मुझे Comment में जरूर बता सकते हो। अब बात करते हैं दोस्तों दोनों फोन की रैम के बारे में। दोनों फोन आता है six G B one twenty eight G वाला वेरिएंट के साथ, L P D D R four X की रैम रहने वाला है और UFS two point two storage type के साथ दोनों फोन आता है। दोनों फोन में रैम मैनेजमेंट लगभग आपको सेम देखने को मिल जाएगा। अदर स्पेसिफिकेशन की तरफ देखा जाए दोनों फोन आता है एंड्रॉइड 12 के साथ और दोनों फोन में आपको कस्टम यूआई देखने को मिल जाएगा। OnePlus का फोन आता है ऑक्सीजन 12 के साथ, इसमें आपको एड्स नहीं देखने को मिलेगा, प्री इंस्टॉल ऐप भी नहीं देखने को मिलता है, लेकिन ढेर सारे फीचर्स के साथ ये फोन आता है। और Redmi का फोन आता है MIUI 13 के साथ, इसमें आपको थोड़ी बहुत एड्स और थोड़ी बहुत बग्स देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर अच्छा यूआई फोन रहने वाला है OnePlus। ऐसे भी दोनों फोन 5G phone रहने वाला है, मल्टीपल 5G bands के साथ दोनों फोन आता है। दोनों फोन में three point five mm audio jack देखने को मिल जाएगा। Redmi का फोन आता है IP53 rating के साथ, OnePlus के अंदर IP का रेटिंग आपको नहीं देखने को मिलेगा। Redmi के फोन में डुअल स्टूडियो स्पीकर रहने वाला है, OnePlus का फोन आता है सिंगल स्पीकर के साथ। तो अब बात करते हैं दोस्तों दोनों फोन की Battery के बारे में। तो यहाँ पर Battery में साफ साफ विनर जो रहने वाला है Redmi, क्योंकि जो फोन आता है फाइव थाउजेंड एमएच Battery के साथ, इनबॉक्स रहने वाला है 67 वाट की एडेप्टर। OnePlus का फोन आता है four thousand five hundred mAh battery के साथ और इनबॉक्स रहने वाला है 65 वाट की एडेप्टर। तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं कौन सा फोन आपके लिए बेस्ट होने वाला है और कौन सा फोन आपको परचेस करना चाहिए। यहाँ पर OnePlus से बेटर स्पेसिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा Redmi के अंदर। Redmi का डिस्प्ले सबसे अच्छा रहने वाला है, इसमें गेमिंग परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा मिलने वाला है, उसी के साथ इसका कैमरा क्वालिटी भी अच्छा रहने वाला है, Battery बैकअप भी आपको टू गुड देखने को मिल जाएगा। तो कुल मिलाकर बताया जाए दोस्तों मेरे हिसाब से और ये दोनों फोन से सबसे अच्छा जो फोन रहने वाला है Redmi। अगर आप OnePlus की लवर्स हो, अगर आपको ऑक्सीजन ओएस अच्छा लगता है तो OnePlus की फोन परचेस कर सकते हो। ऐसे भी मेरे हिसाब से Redmi तो बेस्ट रहने वाला है। आपके हिसाब से कौन सा फोन बेस्ट है आप मुझे Comment में जरूर बता सकते हो, क्योंकि सबका ओपिनियन तो अलग-अलग रहने वाला है। मुझे पूरी उम्मीद है आपका डाउट मैंने क्लियर कर दिया। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक कर दीजिए, उसी के साथ चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। अगर आप Redmi Note 12 Pro और Realme 10 Pro लेकर ज्यादा कंफ्यूज हो तो इस वीडियो को आप जरूर देख लीजिए।